Hello guys, welcome to my channel. आज मैं आपको कुछ समर और विंटर प्लांट्स के बारे में बताने जा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने दो पॉट्स ले लिए हैं, इन दोनों में मैं मिट्टी भरूंगी। मिट्टी भरने से पहले मैंने यहाँ पर 80 परसेंट नॉर्मल गार्डन सॉइल और 20 परसेंट रिवर सैंड लिया हुआ है। इन दोनों को अच्छे से मिक्स करना है हमने। मैंने सैंड इसलिए लिया हुआ है ताकि हमारी मिट्टी जो है वो ड्राई रहे, मतलब अंदर से वो वेट ना रहे। यहाँ पर गमले में होल हैं तो इनको मैं किसी मिट्टी के टुकड़े के साथ ढक दूँगी ताकि इनमें से पानी अच्छे से नीचे जा सके जब भी मैं flowers को पानी दूँगी। तो दोनों में इसी तरह से हमने इन होल्स को बंद कर देना है। उसके बाद इनमें मिट्टी भर लें। हमने ध्यान रखना है कि मिट्टी हमने पूरी ऊपर तक नहीं भरनी है, हमने थोड़ी सी जगह छोड़ देनी है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मिट्टी पूरी नहीं भरनी है, इसलिए मैंने यहाँ पर डेढ़ डेढ़ इंच तक गमला खाली छोड़ दिया है। अब हमने प्लांट्स डायरेक्ट इनमें नहीं लगाना है। सबसे पहले हम किसी चीज़ की सतह से गमले में होल्स कर लेंगे। होल करने के बाद ही हमने इसमें प्लांट लगाना है। यहाँ पर मैं डेंथिस की कटिंग लगा रही हूँ और इसी तरह से मैं बाकी कटिंग्स भी लगाऊंगी। पहले होल करूँगी, फिर इनको गमले में लगाऊंगी। हमने डायरेक्ट कभी भी कटिंग इसलिए नहीं रिपोर्ट करनी है, यदि हम इनको डायरेक्ट गमले में लगाएंगे इनके नीचे से टहनी टूट सकती है जिससे हमारा प्लांट ग्रो नहीं करेगा। तो मेरे यहाँ पर डेंथिस की कटिंग लग चुकी है। अब मैं नेक्स्ट गमले में सकुलेंट की एक वैरायटी और स्पाइडर लगा रही हूँ। स्पाइडर के पत्ते सड़ चुके हैं, इनको मैं हटा के गमले में रिपोर्ट कर दूँगी। और इसी तरह से अब मैं ये सकुलेंट का एक पत्ता सड़ चुका है, इसको भी मैं हटा के रिपोर्ट करूँगी। और जो वो इसका एक पत्ता सड़ चुका है उसको मैं फेंकूंगी नहीं, बिकॉज सकुलेंट एक ऐसी टाइप की वैरायटी होती है जो अपनी लीव से भी प्लांट ग्रो कर लेती है। तो मैं इस पत्ते को मिट्टी में रख दूंगी ताकि ये यहाँ से अपने रूट डेवलप कर सके। अब हमने दोनों प्लांट्स को गमले में लगा लिया है। अब इनको पानी देना है। पानी देना एक नए प्लांट्स को बहुत ज़रूरी होता है कि किस तरह से हम उनको पानी दे रहे हैं। तो मैं यहाँ पर बॉटल से इनको पानी दूंगी और बॉटल में जो ढक्कन है उनमें पहले छेद करने हैं, फिर उसमें पानी देना है। इससे हमारा पानी स्प्रे की तरह आएगा और इन प्लांट्स पर डायरेक्ट, डायरेक्ट नहीं पड़ेगा। यदि हम ऐसे सीधा किसी मग की सहायता से पानी देंगे तो जो हमारे प्लांट्स हैं वो अपनी जगह से हिल सकते हैं। यदि वो हिल जाएंगे तो हमारा प्लांट अच्छे से ग्रो नहीं करेगा, वो टाइम ले सकता है। इसलिए मैंने इस तरह से पानी दिया है, आप भी ऐसे ही पानी दें। पानी देने के बाद हम इन दोनों गमलों को शेडी एरिया में रखेंगे और सिर्फ मॉर्निंग की टू थ्री आवर्स की सनलाइट हमने इन प्लांट्स को देनी है और हम इन प्लांट्स को डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखेंगे। यहाँ पर मैं चेक करूँगी कि होल्स में पानी आ रहा है या नहीं, तो मैंने चेक किया है यहाँ पर होल्स में पानी नहीं आ रहा था। तो किसी अब लकड़ी की सहायता से होल्स को फिर से खोल सकते हैं ताकि उनमें से पानी नीचे जा सके।
तो अब इन गमलों को मैंने शेडी एरिया में रख दिया है। इनको सिर्फ़ टू थ्री आवर्स की हमने मॉर्निंग सनलाइट की धूप देनी है और उसको हम शेडी एरिया में तब तक रखें जब तक आपको लगे नहीं ये चल पड़े हैं या नहीं। अब इसी तरह सेम प्रोसीजर से हमने क्लेंचो और विकोनिया लगाया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने क्लेंचो के पत्ते गमले में रखे हुए हैं बिकॉज़ ये भी अपने पत्तों से प्लांट को ग्रो कर लेते हैं, इसलिए मैंने इनको, इनके पत्ते मिट्टी में रख दिए हैं। सो गाइज़ इसी तरह की जानकारी पाने के लिए मुझे फॉलो करना ना भूलें।